आज तक रेटियो, सुनता है सारा जहां तो आखिर क्या माजरा है, क्या वाकई कुछ खास चीजों को खाने पर हमें नीन्द आने लगती है, आज के हेलो डॉक्टर में इसी पर बात्चित करेंगे हेलो डॉक्टर खाकर इतनी जादा नीन्द आती है कि आँख खोलना मुश्किल हो जाता है, काम करना तो दूर की बात है कुछ लोग ठक कर दो पहर में खाना ही छोड़ देते हैं, तो ऐसा क्यों होता है और इससे बचने के क्या तरीके हैं, इस पर हम बात करेंगे और हमारे साथ आज के एक्सपोर्ट जुड़ गये हैं, तो डॉक्टर अदित्य हमारे साथ जुड़ गये हैं, जो की बैंगलोर क फोर्टिस हॉस्पिटल में इंटर्नल मेडिसिन के सीनियर कंसल्टेंट है, स्वागत है डॉक्टर अदित्याब का आश तक रेडियो पर, अन्यवाद, डॉक्टर अदित्या सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही है, जिसे कई चीज़े होती हैं, लोग शिकायत करते हैं कि उ काने से ही हमें नींद आती है, जी आप बिल्कुल सही कह रही हैं, कई चीज़ों से खाने के बाद नींद ज्यादा आती है, जैसे हाइफाट फूड डायेट जब होता है, जब हमारे डायेट में हाइफाट फूड के कंटेंट बढ़ जाती है, तो यह पोस्ट मील, स्वीप या पोस्ट मील टायेट डिस को बढ़ाती है, और दूसरी कॉमन चीज़ है, हाइ कार्गो हाइडरेट मील, उनको लेने से भी, you can feel a very very high sense of sleepiness after the meal, ठीक है, लेकि अगर हम स्पेसिफिक डायेट की बाद करें, जैसे अपनी कहीं अभी पूरी कहीं, तो डेपनेटली कूरी इस कॉस्ट कर सकती है, मील के बाद, लेकिन अगर हम स्पेसिफिक फूर्ट की बात करें, जैसे एक amino acid है, ट्रिक्टोफैन, जो ये brain के sleep process को trigger कर देती है, तो फिर जब हम ट्रिक्टोफैन से rich food लेते हैं, तो उनसे ये बहुत, बहुत ये हम deeply देख सकते हैं, कि people tend to get more sleep after eating के, तो तो फिर अगर ट्रिक्टोफैन और कार्बोनेट को मिलाया जाए, तो इनका असर भी ज्यादा होता है, तो basically और थोड़े foods के मैं example दे देता हूँ, जैसे होगा milk, जैसे होगा banana, oats और चॉकलेट भी, और आखरी मैं एक चीज़ बोलना चाहूंगा, जो nuts हैं, वो जो rich होते है melatonin में, जैसे walnuts हैं, pistas हैं और दूसरे other types of nuts हैं, इनमें melatonin की मातरा बहुत ज्यादा होती है, तो सब को पता है है कि melatonin has an exertion of our sleep pattern, तो इनको लेते ही, you induce a sense of drowsiness of congerving, ठीक है डॉक्टर साब, तो ये तो सारे चीज़े आपने बताए कि जिसकी वजह से हमें मतलब नीन दा खाना खाने के बाद, लेकिन कई लोगों को शिकायर जो है, वो दो पहर के बाद ज्यादा महसूस होती है, दो पहर के बाद मतलब आप ये समझे कि कई लोगों में नहीं होता है, आप वही खाना खा रहे होते हैं, बट वो लोग एक दम काम करनी के लिए capable होते हैं, लेकिन क इस वज़ा से होता है खासकर दो पहर के मामले में और ये मतलब किस तरहा की कंडिशन है ये बहुत एक important aspect है ये तो सबको पता होना चाहिए कि हमारे शरीर में एक biological clock बसता है और उसको हम medical terms में circadian rhythm कहते हैं ये हमारे circadian rhythm जो है ये sleep-wake cycle को regulate करता है और अगर इस circadian rhythm में कोई apathy आए तो that can definitely cause postprandial somnolence जो हम बोलते हैं या postprandial sleeping ठीक है और ये एक acquired issue भी हो सकती है जैसे लोगों के the day planning of the day goes wrong जैसे आपने देखा होगा कि कई लोग रात में काम करते हैं कई लोग दिन में सोते हैं और कई कबार उनके timings भी उपड़े चे हो जाते हैं जब ये सब स्टार्ट हो जाता है एक regular basis पे तो circadian rhythm में बहुत disturbances हो जाती है तो this can cause a lot of dip especially during the afternoon knee जो हमारा एक main knee होता है और उसमें you can tend to feel a little more sleepy after it दूसरी कीज जो है अगर आप proper rhythm follow कर रहे हैं लेकिन आपकी रात की नीम जो है disturb हो रही है then drowsiness after lunch जो है after ये डुपएर की जो खाना होता है वो increase हो जाते है और ये tendency जो है not only lunch it can also go into other times of the day inappropriate times और आपको एकदम एक नीम जी ऐसी feeling हो सकते है एक और बात कहना चाहूंगा एक disorder हम देखते हैं it is called obstructive sleep apnea जिनमें because of basically because of overweight रात की नीम जो है रात की नीम की cycle पूरी नहीं होती और again इसके because of this we get to have a lot of daytime और post-prandial somnolence तो आपने जिस तरह की बातें की क्यों दो पहर के खाने के बाद इस तरह की कमजोरी होती है ठकान होती है कि आप काम भी नहीं कर पाते हैं तो फिर हमारा दो पहर का meal actually में होना कैसा चाहिए जैसे हमें तो जैसे हम ये बचपन से सुनते आएं कि आप breakfast जो है do it like a king फिर आप उसको थोड़ा और कम करें lunch को और फिर डिनर आप सबसे कम करें तो lunch में but actually में क्या होना चाहिए ताकि जिस तरह की ये drowsiness होती है जिस तरह की कमजोरी होती है उसे हम avoid कर सकें पहली जो बात में कहना चाहूंगा आपने lunch को observe करिएगा eat mindfully उसके nutrition composition को देखके परक्या खाईए please don't overeat जितना आपको चाहिए जितना आपके body को चाहिए उतना ही खाईए कई कबार लोग you know they tend to get a little carried away that is not something which we want तो ये एक हफ्ते के लिए देखके आजमा के देखेगा you will absolutely settle down आपके जो sleeping tendencies है वो भी कम हो जाएंगी तो और इसके साथ आपको अपने night के sleep को improve करना ज़रूरी है I keep telling this over and over again क्योंकि ये एक बहुत important aspect है afternoon sleepiness को prevent करनी के लिए रात में avoid eating too late at night ठीक है because this can again alter the sleeping patterns it can alter the digestive system also and these can cause a little bit of trouble ये कि अगर आपने hypertension, cholesterol और diabetes जैसे बिबारिया है तो ये और भी important हो जाती है कि आप timing follow करें breakfast, lunch और dinner का एक सही you know protocol में आप लें और अगर आप diabetic हैं तो short frequent meals through the day this applies to diabetes और जैसे आपने mention किया कि normal लोगों में have a king's breakfast a princess lunch and a proper dinner breakfast औरी heavy होनी चाहिए lunch moderate and a very very light dinner अगर हम ये चीजे follow करें these are very common things जो हम कर सकते easily then I think we can prevent post-pandled sleepiness ठीक है और जब ये food coma होता है दोपहर के खाना खाने के बाद जब कई लोगों को ज़्यादा दिक्कत होनी शुरू हो जाती है तो ये कितने दिनों तक last करता है मतलब क्या ये permanent एक तरीके से हो जाता है या फिर अगर आप इन चीजों को जिसने मैंने बताया तो definitely you can prevent food coma from occurring or at least it is better the intensity definitely improves और ये prevent भी हो सकता है ये मेरा मानना है लेकिन इस habit को थोड़ा सक्ती से और थोड़े से seriousने से लेना है और अगर हमने इसे seriously नहीं लिया हम लोग जैसे कई लोग ये सोचते ना कि ऐसे भी थकान हो रही है दोपहर के बाद सो ही जाना चाहिए 15 मिनिट खाना खाने के बाद और फिर हम इसे ignore करते जा रहे हैं तो फिर आगे चल कर ये किस तरह की problems हैं वो हमें हो सकते हैं अभी तो फिलहाल खाना खाने के बाद सिफ कमजोरी हो रही है कि आप काम नहीं कर पा रहें लेकिन बहुत लंबे दिनों तक इसको एग्नोर किया चेक अप नहीं करवाया, चेक अप नहीं किया तो फिर क्या-क्या problems हो सकते हैं इनसे बहुत सारी serious problems हो सकती हैं पहले जो है वेट पर असर पढ़ जाता है और वेट के कारण बहुत से metabolic diseases आ सकती हैं जैसे मैंने बताया diabetes है, high cholesterol levels है और अपना BP है, obesity है तो ये चीजे सिर्फ बढ़ती जाएंगी, बढ़ती जाएंगी और उनके द्वारा बाकी के complications भी हो सकती हैं ये मेरा पक्का मानना है आप रात में जारा देर तक खाने की कोशिश ना करें उसकी आदत ना डालें इसके अलावा भी और कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं इन दो तरीकों के अलावा जो आपने बताया ताकि हम food coma को prevent कर सके ज़रूर दो तीन चीजे और हैं एक जो मैं बताना चाहूंगा कि थोड़ा सा आप post lunch के बाद quickly छोटा सा nap लें मैं कह रहा हूँ अप तो 15 to 30 minutes का nap है ज्यादा नहीं होना चाहिए this is absolutely important और ये ये nap आपको याद रखना है कि ये ज्यादा नहीं होना चाहिए maximum 15 to 30 minutes और it should be 45 minutes only और दूसी चीज़ है तोना अगर option नहीं है खाने के बाद तो थोड़े थोड़ी गेर बैठ के और थोड़ी गेर के बाद थोड़ा walking कर लीजेगा और दुपैर का time है तो light तो रहेगा ही sunshine रहेगा जाके थोड़ा सा sunshine में जाके आप walking पैल सकते हैं तो यह जो है exposure to bright light भी effect of a nap जितना आप सो रहे उतना ही आपका effect यह चलने से होगा bright light तो that you have to take care और stay hydrated देचे पानी ज्यादा पीते में हैं लो make sure that you are keeping yourself hydrated यह hydration ही यह पानी ही आपको थोड़ा सा उस फटीगा tiredness से बचा पाएगा ठीक है डॉक्टर साब लेकिन जैसे आपने पानी का ही जिक्र किया तो मुझे याद आया कि जब हम खाना खा रहे होते हैं तो अकसर बीच में भी पानी पीते हैं और खाना खाने के just bath भी पीते हैं तो dehydration रखना बहुत ज़रूरी है लेकिन लंच के टाइम पे पानी पीने का क्या इंटरवल होना चाहिए अगर वो भी आप बता दे खाना खाने से पहले पी ले या फिर खाना खाने के बाद पी ले तो तो अब कब पीएं और बीच में पीना पानी खाने के बीच में पानी पीना कितना सही है एज़रूरी हैं आप अपना मील फिनिश कीजैगा optimally 20 minute लगते हैं एक मील फिनिश करने को जादा कम भी टाइम ना ले और जादा भी ना ले and then after that again hydrate yourself I think that completes a balanced meal ठीक है दॉक्टर साब और अब आखर में मैं आपसे सवाल पूछना चाहते हूँ चुकि ये ऐसी मतलब चीज है जिस पर लोगों का ध्यान बहुत जाता होगा पर उसको लाइक वो इग्नोर कर देते होंगी कि ये तो हर किसी के साथ होता है ये तो दो पहर में खाना खाने के बाद नीन दाना तो मतलब नाट्रिल है और ये सही बात भी है कि हर किसी को ये प्रॉब्म शायद हो ये भी तै नहीं है लेकिन फिर भी जो एक वार्णिंग सिंटम्स होता है जब आपको रेग्लर बेसिस पर होना लगे और फिर बाद में वो और सीवेर भी होते जाए तो वो किस तरह के warning symptoms हैं ये food coma के अगर आप वो भी आखिर में बताते चले बहुत simple सी चीज है अगर आपको ये लगे की ये आपके रोज के एक habit बन रहा है कि immediately after your lunch और after your eating was feeling sleepy तो अगर ये आपके normal life को affect कर रहा है पहले प्लीज आपके physician से जाके संपर कीजेगा don't assume कि सब को हो रहा है तो मुझे भी हो रहा है आपका condition दूसर होगा your trigger could be different तो इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आपको लगे कि ये जो है आपके life को affect कर रहा है प्लीज पहले आपके physician से संपर कीजेगा तो ये था हमारा आज का Hello Doctor Podcast आपको ये episode कैसा लगा आप हमें लिखकर बता सकते हैं radio at the rate ashtick.com पर अगले हफ़ते आपसे मलकात होगी तब तक के लिए नमस्कार धर्ती चौकोर में कोल है बर्मूडा ट्रैंगल में कुछ तो जोल है ब्लू स्काई में समंदर का रोल है आपको पता है कोही नूर का क्या मोल है मोटी किताबें मत उठाईए गूगल भी मत चलाईए बस आज तक रेडियो पर ग्यान ध्यान लगाईए हर वेंस्टे से संडे रोज लगेगी क्लास अपल पॉडकास्ट, विंक म्यूजिक, स्पॉटिफाई, जियो सावन और गूगल पॉडकास्ट